हेलो स्टुडिंट आज हम एक्सल में आगे के कुछ स्टेप्स देखेंगे और कुछ जो है वो फॉर्मुलाज देखेंगे दीखिए कंडिशनल फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटाइजर टेबल, सेल स्टाइल्स हमने कर लिए थे कि मैं यहां पर एक्टिव किया कि इंसय पर चलते हैं डिखें इन साउस सवस्ट संसे Um आव अपको डाऊंड में करना है जहां पर देखिए है यह मेरी थे इनक्ति ऑप यहां पर डाऊन पर करना पर यह सिर्प यह जो एक्टिव सेल है एक टेक्टेंगल बाक्स स्सmee मैं इस तरीके से अगर कहीं पर आपको बैलु इंसर्ट होगा यहां पर इस तरीके से अगर कहीं पर आपको वैल्यू इंसर्ट करनी है और जो पहले वाला डेटा है उसको डाउंड में रखना है तौह लाइक जैसे माल लीजी ये मैंने cell ये मैंने horizontal एक row सिलेक्ट किये है मैं यहां पर गया ये देखिए मैंने insert cell किया तो मैंने selected करके किया तो एक row यहां पर insert हो गई अगर इसी row को आपको क्या करना है delete करना है तो ये देखिए ये delete हो जाएगी अगर मान लिजिए मैं यहां रखता इस तरीके से और इंसर्ट शीट रो पे जाता तब भी है जोई यहां पे एक रो मतलब इंसर्ट रो करवाने के दो तरीके हैं एक तो आप सिलेक्ट कर लीजिए जैसे इस तरीके से आपने सिलेक्ट किया और insert cell पे जाएगे click करेंगे तब भी हो जाएगा और एक अगर मान लीजी आप direct जैसे मान लीजी यहाँ पे आपने रखा दीखे मान लीजी यहाँ पे आपने cell को active किया और आप insert में गए insert में sheet row किया तो sheet row से भी आपकी एक row जो है वो insert हो जाएगे अब मान लीजी जैसे मान लीजी मैंने यहाँ पे यह किया है इस तरीके से column को select किया insert sheet columns किया तो एक column यहाँ पे insert हो गया तो इस तरीके से insert करवाने के लिए use में लिया जाबता है column insert करवाने के लिए row insert करवाने के लिए cell insert करवाने के लिए इसे माली जी इंसर्ट किया है मैंने अगर इस कॉलम को डिलीट करना है तो डिलीट शीट कॉलम भी आप कर सकते हैं और देखिए शीट आपकी इंसर्ट यहां से आटोमेटिकली जो आप क्लिक करेंगे इस सिंबल पे तो होती रहेंगी अगर माल लीजे फिर भी अगर आपको शीट इंसर्ट करना नहीं आ रहा है तो आप यहां से भी शीट को इंसर्ट कर सकते हैं इंसर्ट शीट यह देखिए यह शीट वन से पहले एक शीट फाइब जो है वो इंसर्ट हो जाएगे अगर शीट को आपको डिलीट करना है तो यहां से शीट डिलीट भी हो जाएगे देखिए वो शीट फाइब जो है वो डिलीट हो गई है तो इस तरीके से आप data, आप cell, row, column, sheet, insert यहां से कर सकते हैं और delete करनी है, तो आप यहां से कर सकते हैं, यह options, ठीके, उसके बाद मैं देखिए, जिसे मान लेजी, column है, यह यह पूरी row है, ठीके, पॉर्मेट्स पर चलते हैं, देखिए, row की height, row की height अगर बढ़ानी हो, ठीके, जिसे मान लेजी, मैं यहां पर कर देता हूँ, row की height, तो य increase करनी है, देखिए, ठीके, 8.43 है, ठीके, तो, जैसे मान लेजी, मैं यहहां पर क्या किया है, मैं यहां पर 15 किया, किया, तो यह देखिए, column की width जो है, वो, increase हो गई है, अगर मान लेजी, auto fit column width करनी है तो है, इसकी auto fit है, ठीके, default width करें, तो यह इसकी default width सी visibility row है, column को hide करना है, यह column यहाँ पर hide हो कि यहाँ पर column देखेए, F के बाद में सिधा F आँ खार रहा है, अगर आपको unhide करना है, तो unhide column करिए, यह देखे, यह complete जो है hide हो गया, अगर थोड़ा सा भी इस तरीके से रहेगा, तो column जो है वो आपका दिखता रहे है इस तरीके से आप hide, unhide sheet का rename है sheet का rename आप इस तरीके से कर सकते हैं या तो यहाँ पर click करिए या यहाँ पर rename जैसे माल लेजिए मैंने यहाँ पर click कर दिया यह icon यह मैंने आपको first lecture में बता दिया था ठीके यह इस तरीके से हम इसको ठीके उसके बाद में देखिए जैसे माल लेजिए sheet को copy करना है move करना है, move आप इस तरीके से भी कर सकते हैं यह देखिए sheet 2 पहले थी, sheet 3 हो गई ठीके, जैसे माल लेजिए यह e icon India है यह आपको ठीके, यह देखिए e icon India हो गई आपको जो है, जो sheet move करवानी है वो right to left करवानी है यह चीज ध्यान रिखेगा इसमें इस तरीके से, और देखिए नीचे ना हलका सा border आ रहा है यह icon India के yellow, इसको tab color बोलते हैं देखिए जैसे माल लेजिए मैं tab में गया और मैंने यहां से red कर दिया, तो देखिए red आ गया उसके लिए, अगर मैं no color करूँगा तो देखिए different colors जो है, जो भी आपको बढ़िया लगे वो आप यहां से कर सकते है देखिए इसके bottom में जो है वो color आ जाएगा देखिए LCM calculate करना देखते हैं LCM, LCM किस तरीपे से कर देखिए से माल लेजिए LCM और माल लेजिए मैंने क्या किया यह range select करती है आप है यह range select की enter किया तो यह देखिए, यह LCM आ गया इस तरीके से आप LCM calculate कर सकते हो formula के देखिए माल लेजिए आपको lower case में करना है data lower case equals to lower और मैं यहां से लेके यहां तक के name जो है पिन एंटर किया तो यह देखिए और automatically जो name है मेरे सारे के सारे किसमें हो जाएंगे lower case में हो जाएंगे माल लीजिए आप हो कोई task repeat करना है कोई task repeat करना है किसी number को आपको roman में convert करवाना है roman में convert करवाना है equals to roman और माल लीजिए मैंने यह column डाल किया है मैंने एंटर किया तो यह देखिए यह क्या किया इसने यह जो data है उसको roman में convert कर दिया यह सारा का सारा roman में convert कर दिया आज एक formula और देखेंगे हैं इसे माल लीजिए हमें count करना है देखिए यह जो count है सिरफ numbers को count करेगा और जो भी हमारा text है उसको count नहीं करेगा इसे माल लीजिए मैंने लिखा count देखिए मैं यह complete ले रहा हूँ यहां से लेखे और मैंने क्या किया मैंने यहां तक potato ली गया देखिए enter किया तो 6 आया 6 आया तो देखिए B2 1 2 3 4 5 6 तो यह 6 जो है value है इसने खाया कि 6 जो है वह आपकी digit values है इस तरीके से यह count करते हैं hope so आपको समझ में आया होगा okay thank you God bless you all